क्या आप जानना चाहते हैं कि Canada में Work Permit कैसे प्राप्त करें? Canada में सौ से ज़्यादा विभिन्न Work Permit पाथवे हैं। Canada हर साल दुनिया भर से talent को सैकड़ों हज़ारों Work Permit जारी करता है। यह Canada की अपने economic और social objectives के support में global talent का स्वागत करने की इच्छा के कारण है। Canada Work Permit जारी करता है ताकि विदेशी कर्मचारी इसकी economic और लेबर मार्केट की ज़रूरतों को सपोर्ट कर सकें। यह सामाजिक कारणों से भी वर्क परमिट्स जारी करता है, जैसे कि Canada में परिवारों को एक साथ रखना और पार्टनर देशों के साथ कल्चरल संबंधों को मजबूत करना। तो अपने ऑप्शंस के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ब्रेन ड्रेन कंसल्टेंट्स की ओर से हमारे IMMIGRATION इन्फॉर्मेशन और news channel A2z Immigration Updates में आपका हार्दिक स्वागत है। Pathways दो मेजर प्रोग्राम्स के अंदर आते हैं, जो temporary foreign worker programme TFWP और इंटरनेशनल मोबिलिटी प्रोग्राम आईएमपी हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि टीएफडब्ल्यूपी और आईएमपी क्या है। टीएफडब्ल्यूपी Canada में लेबर की कमी को दूर करने के लिए मौजूद है। एम्प्लॉयर्स को Canada सरकार को यह प्रदर्शित करना होता है कि Canada में सूटेबल वर्कर्स की कमी के कारण फॉरेन वर्कर को काम पर रखना है। यह साबित करने के लिए उन्हें लेबर मार्केट टेस्ट पूरा करना होता है। इसे labour market impact assessment LMIA कहा जाता है। कनेडियन सरकार को तब यह कंफर्म करना होता है कि फॉरेन वर्कर को काम पर रखने से Canada के लेबर मार्केट पर पॉजिटिव या न्यूट्रल इम्पैक्ट पड़ेगा। एक बार इसकी कॉन्फर्मेशन हो जाने के बाद फॉरेन वर्कर आगे बढ़ सकता है और IMMIGRATION, रेफ्यूजीज और सिटीजनशिप Canada आईआरसीसी विभाग को Work Permit एप्लीकेशन जमा कर सकता है। International mobility programme IMP Canada के डाइवर्स economic और सोशल इंटरेस्ट्स को आगे बढ़ाने के लिए है। आईएमपी के तहत एलएमआईए की ज़रूरत नहीं है। इसके बजाय आईएमपी के तहत eligible foreign workers work permit प्राप्त करने के लिए आईआरसीसी में अप्लाई कर सकते हैं। कुछ फॉरेन वर्कर्स इस कदम को पूरी तरह से छोड़ने और शॉर्ट पीरियड के लिए काम करने के लिए Canada जाने के एलिजिबल होते हैं। आईएमपी के तहत आने वाले कई रास्ते Canada के कई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स और डोमेस्टिक पॉलिसी इंटरेस्ट्स का परिणाम हैं। उदाहरण के लिए Canada United States Mexico agreement CUSMA, जिसे पहले नाफ्टा के नाम से जाना जाता था, एक प्रमुख फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है जो अमेरिकन और मैक्सिकन नागरिकों को एलएमआईए के बिना Canada में काम करने की इजाज़त देता है। Canada और फेलो इंडस्ट्रियलाइज्ड देशों के बीच यूथ मोबिलिटी एग्रीमेंट्स के कारण दुनिया भर के युवा आईएमपी के तहत Canada में काम करने में सक्षम हैं। Canada अपने निवासियों, जैसे कि इंटरनेशनल ग्रेजुएट्स और एलिजिबल स्पाउसेस, पार्टनर्स को आईएमपी के तहत वर्क परमिट्स प्राप्त करने की अनुमति देता है क्योंकि Canada उन्हें लोकल वर्क एक्सपीरियंस लेने में सक्षम बनाना चाहता है और देश में रहते हुए खुद को फाइनेंशियली सपोर्ट करने में सक्षम करना चाहता है।
आइए अब जानते हैं कि आप टीएफडब्ल्यूपी के तहत कनेडियन Work Permit कैसे प्राप्त कर सकते हैं। टीएफडब्ल्यूपी के तहत Work Permit प्राप्त करना एक एम्प्लॉयर द्वारा संचालित प्रक्रिया है। एक एम्प्लॉयर के पास एक वैकेंसी होनी चाहिए और यह निर्धारित करना चाहिए कि Canada में नौकरी करने के लिए सूटेबल वर्कर्स नहीं हैं। एम्प्लॉयर को तब एलएमआईए के लिए अप्लाई करना चाहिए और पॉजिटिव या न्यूट्रल असेसमेंट प्राप्त करना चाहिए। एक बार यह सुरक्षित हो जाने के बाद विदेशी कर्मचारी Work Permit प्राप्त करने के लिए अपना job offer letter, LMIA letter और अन्य सभी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आईआरसीसी को जमा कर सकते हैं। टीएफडब्ल्यूपी के तहत वर्क परमिट्स एम्प्लॉयर स्पेसिफिक हैं, जिन्हें क्लोज भी कहा जाता है। इसका मतलब यह है कि फॉरेन वर्कर केवल उस एम्प्लॉयर के लिए काम कर सकता है जिसने उन्हें काम पर रखा है और उस समय की अवधि के लिए जो Canada सरकार द्वारा दी गई है। आगे वीडियो में अब हम आपको बताएंगे कि आप Canada में आईएमपी के तहत कैसे काम कर सकते हैं। आईएमपी के तहत Work Permit प्राप्त करने का संचालन एम्प्लॉयर या फॉरेन वर्कर द्वारा किया जा सकता है। अगर किसी एम्प्लॉयर के पास वैकेंसी है और एक विदेशी कर्मचारी आईएमपी स्ट्रीम के अंदर आता है, तो एम्प्लॉयर विदेशी कर्मचारी को काम पर रख सकता है। इसके अलावा टीएफडब्ल्यूपी के विपरीत एक विदेशी कर्मचारी जो आईएमपी के अंदर आता है, आमतौर पर बोल सकता है, जा सकता है और अपनी पसंद के किसी भी एम्प्लॉयर के लिए काम कर सकता है, हालांकि यह सभी केसेस के लिए नहीं है। आइए जानते हैं कि आईएमपी के तहत Canada में काम करने के लिए एलिजिबल होने के कौन से सामान्य कारण शामिल हैं। CUSMA Canada में काम करने के लिए अप्लाई करते समय अमेरिकन और मैक्सिकन नागरिक फैसिलिटेटेड प्रोसेसिंग के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। इंट्रा कंपनी ट्रांसफर्स, यह कुछ एम्प्लॉयर्स को Canada में अपने ऑफिसेज में वर्कर्स को ट्रांसफ़र करने की अनुमति देता है। टेलीविज़न और फिल्म, इसमें Canada अपने फलते फूलते टीवी और फिल्म इंडस्ट्री का समर्थन करने के लिए एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के वर्कर्स का स्वागत करता है। बिजनेस विजिटर्स, फॉरेन वर्कर्स जो प्रदर्शित करते हैं कि वे कुछ शर्तों को पूरा करेंगे, जैसे कि छः महीने के लिए Canada में रहना और Canada के लेबर मार्केट में एंटर नहीं करेंगे, वे Work Permit की ज़रूरत के बिना Canada में काम करने के एलिजिबल हो सकते हैं। इंटरनेशनल एक्सपीरियंस Canada, Canada के 30 से ज़्यादा देशों के साथ बायलैटरल अग्रीमेंट्स हैं जो युवाओं को Canada में वर्क एक्सपीरियंस लेने की अनुमति देते हैं। Open work permit bridging, Canada में रहने वाले एलिजिबल स्किल्ड वर्कर उम्मीदवार बीओडब्ल्यूपी के लिए अप्लाई कर सकते हैं जब उनके परमानेंट रेजिडेंस एप्लीकेशन पर कार्रवाई की जा रही होती है। इसके अलावा Canada के सिटीजन्स, परमानेंट रेजिडेंट्स के एलिजिबल स्पाउसेस, पार्टनर्स को बीओडब्ल्यूपी मिल सकता है अगर वे Canada में रह रहे हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन Work Permit, यह आईएमपी के तहत सबसे कॉमन Work Permit है। कनेडियन डेजिग्नेटेड लर्निंग इंस्टीट्यूशंस जैसे कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के योग्य इंटरनेशनल ग्रेजुएट्स तीन साल तक के लिए पीजीडब्ल्यूपी प्राप्त कर सकते हैं। ये कुछ ऐसे दर्जनों तरीके हैं जिनसे आप Canada में प्रवेश कर सकते हैं और कानूनी रूप से काम कर सकते हैं।
इससे लगता है कि Canada के वह Work Permit पाथवे को नेविगेट करना पहली बार में भारी लग सकता है। हालाँकि आपको इस तरह महसूस करने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए सबसे अच्छे विकल्प की पहचान करने में आपकी मदद करने के लिए बहुत सारी सहायता उपलब्ध है। हमें उम्मीद है कि हिंदी भाषा में IMMIGRATION से जुड़ी ज़रूरी और सही जानकारी पहुंचाने की हमारी कोशिश आपको पसंद आ रही होगी। कृपया कमेंट में अपने सजेशंस और फीडबैक्स ज़रूर दें और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। एक और वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। अगर आपको किसी और मदद की ज़रूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी चीज़ में पूछताछ करना चाहते हैं, तो आप हमारी रजिस्टर्ड माइग्रेशन कंसल्टेंट्स की टीम के साथ एक एक्सपर्ट काउंसलिंग सेशन बुक कर सकते हैं।